आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। पत्रकार जी, किसानों का क्या होगा? और राकेश टिकैत कह रहे हैं कि आज दिल्ली जाने अगर नहीं दिया जाएगा हमें आगे आने वाले समय में तो हम गांव में कील लगा देंगे, फिर ये नेता नहीं आ पाएंगे गांव में। मतलब लोकसभा चुनाव के मद्देनजर ये चुनौती दी जा रही है और इधर किसानों ने ये कूच भी कर दिया कि हम दिल्ली तो अवश्य जाएंगे। ऐसे में बताइए कि गन्ने के रेट्स भी बढ़ाए गए, मोदी सरकार अहम फैसले भी ले रही है, तो क्या कहेंगे आज, क्या देंगे जानकारी दर्शकों को, क्या हो रहा है किसान आंदोलन को लेकर?
दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। देखिए मैं क्लियर कर दूं, किसान आंदोलन राजनीति की सियासत का शिकार होता जा रहा है।
हाँ।
किसान नेता पंधेर ने आज बोले हैं कि पंजाब सरकार केंद्र के खिलाफ हत्या का मामला करे दर्ज और अपना भी रुख करे साफ। ये पंधेर ने कह दिया, बहुत बड़ा इशारा। पंधेर का यहाँ कहना का मतलब ये है कि हम लोगों को हुस्कार है और यहाँ तक राजनीति में यहाँ तक ढकेल के ले आए, बॉर्डर से ढकेल दिया। अब आप क्या कर रहे हैं, हमारे साथ मुसीबतों का हम पहाड़ झेल रहे हैं, आप हमारे लिए क्या कर रहे हैं? अगर हमारे ऊपर किसी ने कुछ किया है तो आप उसका मुकाबला कीजिए, आप मुकदमा दायर कीजिए और अपना रुख साफ कीजिए। आज ये कहा, ये मतलब हो गया कि इन लोगों का ये भी है कि हमको क्यों उसका, या पहले भी किसानों को उसका करके करते रहे, इस बार भी। किसान नेता सरवन सिंह पंधेर का ये भी कहना है कि जिस तरह से केंद्र ने हमारे क्षेत्र में घुसकर हमला किया है, हमारे वाहनों में तोड़फोड़ की है, पंजाब सरकार को उनके खिलाफ 302 का मामला दर्ज करना चाहिए। हमारे पास सबूत हैं, पंजाब सरकार ने हमारा लंगर बंद कर दिया और कल प्रदर्शन स्थल पर वाहन आ रहे हैं। पंजाब सरकार को अपना रुख स्पष्ट करना होगा, उनका हमारे बारे में क्या रुख है। बिल्कुल वही पोजीशन हो गई जो पहलवान लोग कहने लगे थे। पहलवानों के धरने पे फिर उन लोगों ने इन लोगों को सुनाया, आप पार्टी को, कि आपने हमको करा करके बेड भी, खाना भी, ये भी, और हमारे आंदोलन को महीने डेढ़ महीने लंबा करा दिया। अरे हम लोग डायरेक्ट चले जाते, सब बात हो जाती। तो पहलवान समझ गए ये तो हमारा कैरियर ही ख़त्म कर रहे हैं। अब सरदार वो भी आप समझे, किसान भी समझ गए कि आप पार्टी और पंधेर कह रहे हैं कि इन्होंने क्या किया, हमको ढकेल दिया, ढकेल दिया। और ढकेलने के बाद आपको बता रहे हैं, वहाँ ये भी कहा गया कि एक बार क्या किया कि एक उसने पानी के जहाज से लाया और समुद्र के किनारे ला करके उसने खड़ा कर दिया। बोले आप ये ये तय कीजिए, या तो समुद्र में कूद जाइए या अपने लिए युद्ध लड़िए, परंतु युद्ध लड़िए और अपनी जगह जीतिए। ये शासक ने तो उसने खैर उस सेनापति ने किया तो उससे वो लोग लड़े, वो जगह जीत गए। मगर यहाँ तो पोजीशन दूसरी हो गई है। किसानों का ये भी कहना है कि ये तो हमको समुद्र में ही ढकेल दे रहे हैं, लड़ने नहीं दे रहे हैं, और ऊपर से ये तो एक अलग शासक मिल रहा है जो सीधे समुद्र में हमको ढकेल दे रहा है। वहां ये नहीं कह रहा कि तुम न कूदो लड़ो।
यहाँ ये पोजीशन हो गई है और समुद्र से ज़मीन में भी नहीं आने दे रहे हैं। अब उन्होंने स्पष्ट कहा, इन्होंने खाना पानी बंद कर दिया। एक बात क्लियर हो गई, इसका मतलब खाना पानी रसद रसद सब ये दे रहे थे, अब पता चला कोई भी वो नहीं कर रहे हैं ये किसानों।
ठीक है।
दूसरी बात, खनौरी बॉर्डर पे जान गंवाने वाले किसान का जो था वो बीक्यू नेता राकेश टिकैत ने बताया शहीद। खैर जो भी हो, दुर्भाग्य से मर गया। इसके पहले ज्ञान सिंह भी मर गए थे, उनकी उम्र काफ़ी थी, हार्ट अटैक से मरे थे। उनकी रिपोर्ट से पता चल गया था कि वो सिर्फ उससे। दूसरा, फजिलका फिरोजपुर फ्लाईओवर में जाम लगा था, रेलवे फिरोजपुर रेलवे पे, उसकी वजह थी फजिलका फिरोजपुर रेल, रेलवे फ्लाईओवर में भारतीय किसान यूनियन के कादिया द्वारा धरना शुरू किया गया। कई गुटों में अब हो गया ये। और जब शहर में दोनों रास्ते खुले हुए हैं तो वहाँ पे वाहन रुकने से वहाँ पे थोड़ा सा जाम लगा। शंभू बॉर्डर में हम आपको बता रहे हैं कि जवान किसान के बीच तनातनी रही, मगर सन्नाटा पसरा रहा। अब अंदर की आपको बता रहे हैं, कल इन्होंने क्या किया है, इनके एक गुट ने काला दिन के लिए ऐलान किया तेईस तारीख। ये काला दिन के लिए कह रहे हैं और गुट कह रहे हैं कोई मीटिंग नहीं हुई इस तरह की। इनके एक गुट ने डिमांड कर दी कि काला दिन। खमौरी बॉर्डर में भी जाम रहा, वहाँ पे लोगों ने धरना प्रदर्शन किया बड़े शान। छब्बीस मार्च को ये ट्रैक्टर रैली का इनके एक गुट ने निकालने का ये तय किया है कि 26 मार्च को एक ट्रैक्टर रैली हम निकालेंगे। अब वहाँ पर ये भी कह रहे हैं कि 26 मार्च को ये डब्ल्यू टी ओ का और तमाम उनका वो करेंगे, तमाम लोगों के पुतले फूकेंगे, मगर एक गुट ऐसा कह रहा है। आपको बता रहे हैं इधर कुल मिलाकर के जो सॉलिड बात वो है कि डल्लेवाल सबसे जिम्मेदार लोग हैं।
हाँ।
डल्लेवाल और सरवन सिंह पंढेर ने ये कहा कि दो दिन के लिए हम ये मामला स्थगित करते हैं। वहाँ वाकी टॉकी से बारह वाकी टॉकी लगे हैं, मंत्रियों से बात चले। अब क्या है कि हकीकत ये है कि डल्लेवाल जी, पंढेर जी, राकेश टिकैत जी, इन लोगों के सामने मजबूरी है गुटों का नेतृत्व करना। कुछ ऐसे लोग आ गए हैं इस पूरे आंदोलन को बैक से लोग, विदेश से लोग आपको बता रहे हैं, खालिस्तानी लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं अंदर से, पन्नू कर रहा है, कनाडा के, अमेरिका के, जॉर्ज सोरोस और india गठबंधन के लोग, Rahul gandhi, इन सब की उम्मीद थी कि आग लग जाएगी, हम बाहर होंगे आराम से अपने, ये इनकी उम्मीद थी।
हाँ।
परंतु ये उम्मीद इन लोगों की पूरी नहीं हो रही। किसी तरह का कोई भी हिंसात्मक वो होने की संभावना नहीं, थोड़ी बहुत तनातनी होगी। चूँकि जाट एक बहादुर है, सिख एक बहादुर कौम है, और वो अपनी बात अगर कहते हैं तो दमदार तरीके से कहते हैं, बात को मान भी जाते हैं, परंतु अगर गलत किसी ने उस्काया तो वो उस्काने पे नहीं आते।
बिल्कुल।
परंतु कभी-कभी यह है कि उनको अगर कोई भी डिसीजन हुआ तो उनके साथ होते हैं। अब आपको बता रहे हैं कि इतने दिन से कोशिश कर रहे हैं, अब इस मामले को बढ़ा रहे हैं।
है क्या कि इसमें आपको बताना मेन ये है कि ये चौदह तारीख या इसके आसपास बड़ी रैली करेगी दिल्ली में। केजरीवाल की मैथ ये है कि किसी तरह से और उन्होंने आपसे इनको मान को कहा है कि किसी तरह से आप ये मामला रखो और ये मामला कर दो, फिर चौदह तारीख को हम रैली पे पहुँचे, आप भी आ जाइए खुल करके और किसी तरह से हम लोग उलझ जाएं, भिड़ जाएं और भिड़ने के बाद किसी तरह से हमारा वो उसमें एक नाम आ जाए तो 16 तारीख को जो तारीख है 16 मार्च को हम वहाँ जाने से बच जाए। ये है कि हॉस्पिटल में एडमिट हैं या हम कैबिनेट की मीटिंग पंजाब की बना रहे हैं, ये इनकी प्लानिंग।
हाँ।
दूसरी मान ने क्या कहा है कि राष्ट्रपति शासन लगाना हो तो लगा दें। मैं आपको एक बात बता दे रहा हूँ कि अभी तक के इतिहास में कुछ भी हो, जितनी गवर्नमेंट आई उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट गिरा दी, भाजपा ने एक भी राज्य की गवर्नमेंट अभी तक नहीं गिराई है। अगर दलों का सरकारें चलने दी उन्होंने, हो सकता है कोई सरकार अल्पमत में हो गई, उसके विधायक दूसरे सरकार जो जो विपक्ष अगर बहुमत में रहा तो उन, उन्होंने सरकार चलाई, मगर उन BJP के इसमें कतई राष्ट्रपति शासन लगाने का नहीं है उनके उस पर। दूसरी बात है कि तुरंत चुनाव कराने का या पाँच साल से पहले BJP ने अपने दस साल के शासनकाल में ये एक अच्छी बात रखी। अगर वो चाह लेते बंगाल की विपक्ष बात कर रहा, Congress कर रही, कम्युनिस्ट कर रही, कोर्ट कह रही है, सब बातें सीबीआई कह रही, तब भी एक बंगाल की गवर्नमेंट नहीं गिराई। तमाम जगह राजस्थान की गवर्नमेंट उस समय जिस समय Congress की थी नहीं गिराई। तो भाजपा गवर्नमेंट या राष्ट्रपति शासन का कोई सवाल, मगर मान ये इस तरह कह रहे हैं, वास्तव में मान नहीं कह रहे, मैं आपको अंदर की बात बता रहा हूँ कि केजरीवाल ये चाहते हैं कि अगर जेल जाने का हो तो वहाँ की पंजाब की गवर्नमेंट जो गिर जाए और पंजाब में अगर मैं जाऊं तो सबको साथ ले जाऊं और मेरी आंच जो है वो तेलंगाना तक जाए, तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर, पूर्व की लड़की, ये सब लोग किसी तरह से जेल बेल खेल के चक्कर में रहें, सब चले जाएं और ये भी चले जाएं, मान भी चले जाएं।
ठीक है।
ये इनकी है राष्ट्रपति शासन का हवा मान खड़े कर रहे हैं, चूँकि मान ने केजरीवाल कर रहे हैं, चूँकि केजरीवाल को ये डर है।
तो देखिए, अलग अलग किसानों ने इस्तीफे की मांग की है, अमित शाह के इस्तीफे होने चाहिए, मुख्यमंत्री खट्टर के इस्तीफे, लेकिन इस बीच किसानों के लिए समाधान केंद्र निकाल रही है। अब देखते हैं कि दिल्ली कूच का इनका आंदोलन कितना आगे बढ़ता है। बहुत शुक्रिया पत्रकार जी आपके विश्लेषण के लिए। आप सबकी जो भी राय हो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखें।